मैं यहाँ पे आप लोगों को अपना परिचय देना चाहूँगा। मेरा नाम Dr Shashank Ojha है। मैंने अपनी एमबीबीएस की पढ़ाई किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज यानी केजीएमसी से की। उसके बाद मैंने एमडी चेस्ट वहाँ से किया और वरिष्ठ आवासीय चिकित्सक के पद पे चेस्ट डिपार्टमेंट में केजीएमसी में मैंने ढाई साल काम किया और 2006 से मैं यहाँ Kanha health care centre जो कि बरगदवा चौराहे पे है, मैं यहाँ कार्यरत हूँ और 16 साल से मैं आपको अपनी सेवाएं दे रहा हूँ। जैसा कि एमडी चेस्ट का मतलब कि चेस्ट की बीमारियों से संबंधित इलाज, तो भाई नेचुरल सी बात है कि जो चेस्ट से संबंधित बीमारियां हैं जैसे अस्थमा है, सीओपीडी है, टीबी है, आईएलडी है, स्लीप रिलेटेड डिसऑर्डर है, लंग कैंसर है, तो जितनी भी चेस्ट की बीमारियां हैं इसमें मेरा स्पेशलाइजेशन है और इसी की मैं प्रैक्टिस करता हूँ। तो अब हम लोग जो है आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। देखिए, आप इसमें देख रहे हैं ये मैं हूँ और ये मेरा bronchoscopy और thoracoscopy करते हुए समय का फोटो है। आप इस डायग्राम में देख रहे हैं एक छोटी सी ये पतली सी पाइप है और ये टीवी का स्क्रीन है जिस पे ये दिख रहा है। ये सांस की नली है और ये हम मरीज है, मरीज के नाक से अंदर जाते हैं और नाक से अंदर होते हुए फेफड़े की जांच करते हैं। तो ये पूरी प्रक्रिया बेहोशी रहित होती है, मरीज पूरा होश में रह सकता है, बात करता है। हम नाक से अंदर होते हुए सांस की नली से होते हुए फेफड़े में जाते हैं और दोनों फेफड़े की जांच करते हैं। तो इस प्रक्रिया को दूरबीन से फेफड़े की जांच यानी bronchoscopy कहते हैं। अब जो है दूसरा जो फोटो देख रहे हैं आप, ये पेशेंट है और ये इसको थोरैकोस्कोप कहते हैं। ये देखिए, ये थोरैकोस्कोप है, ठीक है। और इस मरीज को बार-बार फेफड़े में पानी चढ़ने की समस्या थी, तो इसका ये थोरैकोस्कोप के माध्यम से हम अंदर जो है इसके फेफड़े में गए हैं और ये भी पूरी प्रक्रिया लोकल एनेस्थीसिया में होती है, मरीज पूरा होश में रहता है, पूरी प्रक्रिया बेहोशी रहित होती है। और इसके इस प्रक्रिया को हम Thoracoscopy कहते हैं, यानी दूरबीन विधि द्वारा ऐसे मरीज जिनको बार बार फेफड़े में पानी चढ़ रहा है उनका Thoracoscopy के द्वारा इलाज होता है। तो दो तरह के इंटरवेंशन हैं, Bronchoscopy और Thoracoscopy. तो Bronchoscopy में आपने देख लिया कि नाक के माध्यम से हम अंदर जो है जा रहे हैं, और Thoracoscopy में पानी वाले मरीज के जिसको पानी चढ़ा हुआ है उसमें फेफड़े की झिल्ली उसमें अंदर जा रहे हैं, ऑपरेट कर रहे हैं उसको। तो ये दो चीज़ें जो है हमारी प्रोसीजर की स्पेशलिटी हुई, इसको आई, आई, इंटरवेंशनल पल्मोनोलॉजी कहते हैं इसको, कि आप दूरबीन के माध्यम से फेफड़े की बीमारियों का इलाज मैं करता हूँ। तो ये इस विषय पे जानकारी देना बहुत ज़रूरी था कि ब्रांकोस्कोप यानी दूरबीन के द्वारा फेफड़े की बीमारियों की जांच एवं इलाज, और Thoracoscopy यानी दूरबीन विधि द्वारा ऐसे मरीज जिनको बार बार फेफड़े में पानी चढ़ता है उनकी जांच एवं उनका इलाज। अब आप इसमें स्लाइड में देख रहे हैं कि दो तरह की प्रोसीजरल स्पेशलिटी हो गई, Bronchoscopy जो मैंने बताया दूरबीन विधि द्वारा फेफड़े की बीमारियों की जांच, और Thoracoscopy. अब बात आ गई कि Bronchoscopy में होता क्या है। तो आप सबसे लास्ट वाली लाइन में जो देखिए रूटीन प्रोसीजर, रूटीन प्रोसीजर में लिखा हुआ है ब्रांको एल्वियोलर लवाज। अब ब्रांको एल्वियोलर लवाज आप मोटा मोटा ये समझिए कि फेफड़े की धुलाई। जैसे मान लीजिए कोई एक मरीज आया जिसको पंद्रह दिन से खांसी आ रही है, हमने उसका एक्सरे कराया, बुखार आ रहा है उसको, भूख नहीं लग रही है, तो उसका एक्सरे कराया, एक्सरे में दाग आ गया। हमें हमने अंदाज लगाया कि भाई इसको टीबी की बीमारी हो सकती है, पंद्रह दिन से खांसी आ रही है, बुखार आ रहा है, भूख नहीं लग रहा है। हमने दवाई लिख दी, हमने कहा मरीज से जाओ भाई बलगम की जांच करा लो, ठीक। अब मरीज ने बलगम सही से दिया या नहीं दिया, पूरा गला खखारा, ज़्यादा मात्रा में दिया या नहीं दिया। पता चला उसकी बलगम की जांच हमारे पास आया, निगेटिव है, और मरीज हमें लग रहा है कि इसको वाकई में टीबी है, हमने दवाई, तो सारा काम अंदाज से हो रहा है। ठीक, वही मरीज का हमने दूरबीन से अंदर गए और अंदर से हमने उसका ब्रांको एल्वियोलर लवाज लिया, यानी कि फेफड़े के हर छेद से हम नॉर्मल सलाइन डाल करके उसको सक करते हैं और सक करके वो सक्शन चैनल में आ जाता है, उसको हम जांच के लिए भेजते हैं, तो कोई चीज़ मिस नहीं हो सकती। वो दोनों फेफड़े की धुलाई भी हो गई और उसका हमने जांच ले लिया बलगम का, तो उसमें कोई भी बैक्टीरिया होगा, जरा सा भी होगा तो पॉजिटिव आ जाएगा। मशीन पे वो टेस्ट लगता है, इंसान को अपने आंख से देखना नहीं है, मशीन पे लग गया, जरा भी चीज हुआ तो जांच में पकड़ में आ जाएगा। तो इसको ब्रांको एल्वियोलर लवाज कहते हैं। अब बात आ गई, सबसे ऊपर आप देख रहे हैं T B N A, trans bronchial needle aspiration. ये क्या होता है? कभी कभी हम एक्सरे कराते हैं, जैसे मान लीजिए किसी के गले में गिल्टी है, ठीक, गले में गांठ है तो उसकी एफ एन ए सी हो गई, सुई डाल करके जांच ली जाती है। उसी तरह से फेफड़े के बीच वाले हिस्से में, जिसको मीडियास्टिनम बोलते हैं, इसमें जैसे मान लीजिए किसी कोई लड़का है पंद्रह सोलह साल का या कोई भी इंसान है, गले में गांठ है, वही सीरीज जो है नीचे आती है, तो उसमें बीच के हिस्से में छोटी-छोटी गांठ बन जाती है। भाई अगर गले में है तो हम उसका भाई भेज के एफ एन ए सी करा लिए, सुई से जांच करा लिए, यहाँ हम कैसे जाएंगे? तो यहाँ हम जो है दूरबीन के माध्यम से जाएंगे, ब्रांकोस्कोप के माध्यम से अंदर होते हुए यहाँ पहुँचेंगे और निडल से वहाँ अंदर डाल करके उसकी एफ एन ए सी ले लेंगे। तो आप भी जानना है कि कितना आसानी से मरीज डायग्नोस हो गया। अगर उसके फेफड़े में गांठ है जहां हम पहुंच नहीं सकते, वहां ब्रांकोस्कोप हमको पहुंचा सकता है, तो हम वहां की एफ एन ए सी ले लेते हैं और इस प्रक्रिया को टी बी एन ए कहते हैं। अब जरा भैया आप इस, इस पे जो है प्रोसीजर वाले उस पे टी बी एन ए पे क्लिक कर दीजिए। अब ये देखिए, ये वीडियो ये दिखा रहा है कि कैसे हो रहा है। अब आप देखो ये है वोकल कार्ड, फिर हम ये दूरबीन का प्रोसीजर है, ये देखिए आवाज वाली नली है और इससे हम ब्रांकोस्कोप से bronchoscopy शुरू है। उसका वीडियो है कि एक गांठ का हम कैसे एफ एन ए सी ले रहे हैं। अब ये देखिए आवाज की नली से हम अंदर, ये सांस की नली है, अब सांस की नली से हम अंदर जाते जा रहे हैं। अब यहाँ अब ये देखिए, हमने इसको रोक दिया। सही, ये सांस की नली है, इसको ट्रैकिया बोलते हैं। ये इसकी सब रिंग हो गई। अब ये जो आप उंगली देख रहे हो, यहाँ पे ये डिवाइडर जो है इसको कैराइना कहते हैं। इससे दाहिने दाहिने फेफड़े में चले जाएंगे, इससे बाएं बाएं फेफड़े में चले जाएंगे। तो इस मरीज के राइट पैराट्रैकियल में लिम्फ नोड है, यानी करीब यहाँ पे सीटी स्कैन हुआ था। तो हम यहाँ पे कैसे पहुंचेंगे, वही चीज जो है इस video में है। तो वो अब ये दिख रही है। देखिए, अब हम इसमें लोकल एनेस्थीसिया डालते हैं। तो अब ये सुन्न करने के लिए अब हम इस पोजीशन पे पहुंचने की कोशिश करेंगे। अब ये देखिए, ये घुमाया मैंने और ये चीज़ जो है, पहले तो हम लंग्स का पूरा चेक कर रहे हैं। सारे देखिए, सारे छेद दिखाई दे रहे हैं। ये फेफड़े का ऊपर का हिस्सा है, इसमें देखिए सब छेद दिख रहे हैं। इससे लवाज लेते हैं। फिर नीचे के ये फेफड़े के ऊपर का हिस्सा हो गया, ये नीचे का हिस्सा हुआ। अब इससे सारे चीज़ें क्या हैं, देखिए आपको सारी चीज़ें दिख रही हैं। कहाँ पे देखिए क्या गड़बड़ी है, देखिए छोटे छोटे गड्ढे हैं इसमें बने हुए हैं। ये तीन सुराख होते हैं, ठीक है। ये दाहिने फेफड़े का ऊपर वाला हिस्सा हुआ, इसको हमने चेक कर लिया। अब इससे हम लवाज ले रहे हैं। देखिए नॉर्मल सलाइन डाला जा रहा है, बुलबुला उसी को सक कर लिया। तो इसको ब्रांको एल्वियोलर लवाज कहते हैं। ये फेफड़े की धुलाई भी हो रही है, उसको हम वापस सक कर ले रहे हैं। अब ये देखिए दाहिने फेफड़े का नीचे वाला हिस्सा हो गया, ये मिडिल लोब हो गया, बीच वाला हिस्सा। तो इससे लवाज लिया जा रहा है कि हम नॉर्मल सलाइन डाल रहे हैं और उसको सक करते जा रहे हैं। तो इसको ब्रांको एल्वियोलर लवाज कहते हैं। तो इस प्रक्रिया को हम जो है वो कर रहे हैं। इसी तरह से फिर हमने इसको फॉरवर्ड करिए, थोड़ा सा फॉरवर्ड करिए, उसी पर वापस जाइए टीवीएनए पे। हम्म। हाँ, थोड़ा और फॉरवर्ड करिए, और फॉरवर्ड करिए। तो ये चीज़ अब हम जो है इस जगह को सेट करने की कोशिश करेंगे। ये लास्ट की तीन जो रिंग है आपको दिखाई दे रही है, ये पहली और दूसरी रिंग के बीच में हमको निडल को ले जाके धसाना है। तो अभी देखो आप, ये हमने पोजीशन सेट कर लिया और ये दोनों ट्रैकिया के रिंग के बीच में ये निडल गई अंदर।
अब ये देखिए, ये निडल जो है इसकी दीवार में उसी जगह पे पहुंच गई। अब इसको बार-बार जो है पियर्स करके वहां से एफएनएसी ले रहे हैं जहां पे ये गांठ है। अब ये देखिए, ये निडल जा रही है और ये इस दीवार में धंसी हुई है जहां पे इनके लिम्फ नोड है। ठीक है, अब ये देखिए बार-बार आगे पीछे कर रहे हैं निडल को और यहाँ से हमने इसका एफएनएसी ले रहे हैं। इसको ट्रांसब्रांकियल निडल एस्पिरेशन कहते हैं। तो कहने का मतलब आपको दिख रहा है, पोजीशन क्लियर हो गई और आप उस जगह से दूरबीन के माध्यम से अंदर गए और वहां से गांठ का एफएनएसी ले लिए। तो ये पूरी प्रक्रिया और ये निकल आए। ठीक, कहीं कोई ब्लीडिंग नहीं है, कहीं कोई खून नहीं, छोटी सी निडल होती है 21 गेज की और आराम से उसको जो साइड पे लिम्फ नोड था हमने दूरबीन से अंदर गए, हमको दिखाई दिया, हमने वहां से एफएनएसी ले लिया। अब दूसरा उस बैक आइए, तो ये कहने का मतलब है कि जो बीच में गांठ थी हमने उसका एफएनएसी ले लिया जिसका हम ले नहीं सकते थे। तो इसको एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस कहते हैं और ये हमारा ब्रांकोस्कोप के माध्यम से हो गया। अब मैं दूसरी चीज आपको दिखाना चाहूंगा। प्रोसीजर नंबर सेकंड पे क्लिक करिए, TBLB trans bronchial lung biopsy, procedure video पे क्लिक करिए, क्लिक द. तो ट्रांसब्रांकियल लंग बायोप्सी जो होता है, ये बायोप्सी का मतलब बायोप्सी हुआ, ट्रांसब्रांकियल लंग बायोप्सी। जैसे एक बीमारी होती है इंटरस्टिशियल लंग डिजीज, इसकी छह टाइप होते हैं और होता क्या है, इस बीमारी में फेफड़े में सिकुड़न होती है। तो अब कैसे किस तरह का टाइप है, हर टाइप का अलग-अलग इलाज होता है। तो इसको भी हम ट्रांसब्रांकियल लंग बायोप्सी ब्रांकोस्कोप के माध्यम से इसको पकड़ सकते हैं। बायोप्सी इसमें फेफड़े के अंतिम छोर से ली जाती है, मरीज इसमें पूरा होश चित्त में रहता है और इससे ये पता लग जाता है कि किस तरह का आईएलडी है। हर आईएलडी का इलाज अलग है। तो ब्रांकोस्कोप के माध्यम से हम आईएलडी नामक बीमारी के को भी जान सकते हैं और इससे हमें उनके इलाज में सुगमता हो जाएगी और किस तरह का आईएलडी है ये पता कर सकते हैं। तो यह काम भी ब्रांकोस्कोप के माध्यम से मैं करता हूं। अब फिर आते हैं आप तीसरा पॉइंट ये देख रहे हैं, glue insertion for recurrent haemoptysis, मतलब कि ऐसे मरीज जिनको बार बार खून आ रहा है, जैसे कोई सपोज करिए कि एक मरीज है जिसको बार बार खून आ रहा, वो पहले बेचारा टीबी का दवा करा चुका, अब उनके फेफड़े में जगह जगह मान लीजिए ऊपर के हिस्से में गड्ढा है और गड्ढे से खून आता है बार बार, और बेचारा पेशेंट जो है गया, दिखाया, ब्लीडिंग रोकने की दवाई चली, उसको आराम हो गया। अब ऐसे मरीज में कैसे हम ब्रांकोस्कोप के माध्यम से एक दवा डालते हैं जिसको ग्लू कहते हैं। अब वो चीज जो है इसमें होती है, तो ग्लू क्या होता है कि वहां चप्पी के तौर से उस छेद में जाके चिपक जाता है, जिससे जहां से ब्लीडिंग हो रही है वो बंद हो जाती है। तो ये video उसी का है। देखिए ब्रांकोस्कोप से ये आवाज वाली नली हुई और ये अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ा फॉरवर्ड करिए हल्का सा। हाँ, अब ये देखिए सांस की नली से अंदर गए। अभी हम क्या करेंगे, इस video में खोजेंगे कि इसको ब्लड कहाँ से आ रहा है। मुंह से इनके खून आ रहा था। अब ये देखिए सांस की नली से क्रॉस किए, ये डिवाइडर है, इससे दाहिने हो गया, ये बायां हो गया, तो हम बाएं तरफ जा रहे हैं, बाएं फेफड़े में, ठीक है। अब ये बाएं फेफड़े में हम आगे जाएंगे। अब यहाँ पे लोकल एनेस्थेटिक डालते हैं जिससे जो है पेशेंट को कुछ पता नहीं लगता है। अब <clears throat> इसमें लोकल एनेस्थेटिक्स डाल रहे हैं दवा, जिससे थोड़ा सा विजन जो है ब्लर्ड होता है। फिर उसको क्लियर करते हैं, क्लियर करके आगे बढ़ रहे हैं। हम बाएं फेफड़े में हैं। अब ये देखिए बाएं फेफड़े के ये सारे सब छेद हैं, ठीक है, ये इसकी दीवार हो गई। अब हम यहाँ पे खोज रहे हैं कहाँ से इसको ब्लड आ रहा है। जब ये हम ब्लीडिंग डिटेक्ट कर लेंगे तो ब्रांकोस्कोप के माध्यम से हम वहाँ ग्लू डालेंगे जहाँ से ब्लीडिंग आ रही है। तो ग्लू जो है, अब ये देखिए, जरा बैक करिए, थोड़ा सा बैक करिए, ये देखिए आप इस मरीज के ये सांस की नली की दीवार पे काला काला सा दिख रहा है, तो ये अक्सर फंगल इन्फेक्शन में होता है। ये दिख रहा है ना, जो यहाँ पे हमारी उंगली है, देखिए ये पाँच कर दीजिए, थोड़ा सा बैक करके पाँच करिए, स्टार्ट करिए। अब ये देखिए आपने ब्लैक देखा, ठीक है, तो ये फंगल इन्फेक्शन की वजह से आपको बीच बीच में दिख रहा है साइड में।
ये देखिए, ये है ब्लैक सा जो दिख रहा है दाग, ये काला, ये शो करता है कि फंगल इन्फेक्शन है। अब वीडियो को आगे प्रोसीड करिए। अब देखिए हम इसमें सारे छेद को चेक करते जा रहे हैं। अब इससे आपको दिखाई देगा कि ब्लड कहाँ से आ रहा है। पहले ब्लीडिंग एरिया को हम खोजते जाएंगे। ये फेफड़े का नीचे वाला हिस्सा है बाएं फेफड़े का, और ये बाएं फेफड़े का ऊपर वाला हिस्सा है। तो अब इसको विजन को क्लियर करते जा रहे हैं, देखते जा रहे हैं कहाँ से ब्लड आ रहा है। मरीज का पहले एक्सरे हो चुका है, एक अंदाज लग जाता है कि इस जगह से ब्लड आ रहा है। तो अब यहाँ पे इसको लवाज लेके क्लियर करते जा रहे हैं कि रास्ता हमको क्लियर कट दिखाई देता रहे। अब देखिए हम सब चेक करते जा रहे हैं कि कहाँ से ब्लीडिंग दिख रही है। थोड़ा सा फॉरवर्ड करिए। अब देखिए मोस्ट प्रॉब्ली ब्लीडर यहीं पे है, ठीक है, चूँकि ये video है। तो अब ये एकदम, अब देखिए छेद के अंदर छेद होता है। अब इसको हम क्लियर करते जा रहे हैं कि इसको सुखाएंगे, वहाँ पे कोल्ड सलाइन डालते रहते हैं कि ये एरिया ड्राई हो जाए। हमको दवाई डालने के पहले इस एरिया को सुखा के रखना है, बिल्कुल साफ होना चाहिए, एकदम क्रिस्टल क्लियर दिखना चाहिए। तो वो ये चीज़ हो रही है। हम उसके एकदम नज़दीक जाने की कोशिश कर रहे हैं कि सुराख के अंदर सुराख, यानी सेगमेंट के अंदर सब सेगमेंट में कहाँ से ब्लीड कर रहा है, तो उस जगह को पकड़ के फिर वहाँ से ब्लीडिंग रोकने वाली दवा डाली जाएगी। अब ये हमारा ये एरिया फोकस हो गया। ये देखो आपकी यहीं से ब्लड आ रहा है, ये अंदर से, जरा यहाँ पाँच करिए, इस एरिया से हमारा ब्लड आ रहा है। अब स्टार्ट करिए। अब ये एरिया फोकस हो गया कि इस जगह से ब्लड आ रहा है। अब ये काम जो है आगे का इसमें होगा। हमने वो जगह पकड़ ली कि जहाँ से ब्लीडिंग हो रही है। अब ये देखिए इसको क्लियर करने के लिए इसमें सब कोल्ड सलाइन डालते रहते हैं कि जिससे हमें ब्लीडिंग को भी रोके रखना है और एरिया को भी क्लियर करते रहेंगे। अब देखिए एकदम, अब चूंकि मरीज सांस ले रहा है अंदर, तो ये मूवमेंट होता रहता है, जो आप देख रहे हैं ऊपर नीचे जा रहा है। तो ये सब मुश्किल प्रोसीजर है।
थोड़ा सा फॉरवर्ड करिए भैया। अब देखो आप, हाँ ये निडल जो है हमारी, इसमें ये साइड से आप देखो, ये पाँच करो यहाँ पे, ये देखो एक एक ये निडल जा रही है, इसको कहते हैं ट्रांसब्रांकियल। ये जो है निडल है जो हम यहाँ तक पहुंचा दिए। इस वीडियो में आप ये देख रहे हैं कि ये साइड से जो आपको दिखा है, ये तो लंग्स का पोर्शन हो गया और इस छेद से ब्लड आ रहा था, यहाँ हमने ब्रांकोस्कोप के माध्यम से निडल डाल दी, उस छेद को हमने पकड़ लिया। अब स्टार्ट करिए भैया, और यहाँ से हमने इस निडल के माध्यम से वहाँ दवा डालना है। देखिए दवा डालना है, ये बुलबुला के रूप में ये दवा जाती जा रही है अंदर। अब ये इस निडल से ये दवाई इसमें जाएगी और जा रही है, ठीक है। अब हमारे ख्याल से आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर दिख रही हैं और आप भी देख रहे हैं कि ये निडल से हमने दवा वहाँ पे डाल दी। देखिए इस सुराख में ये निडल का आगे का हिस्सा है और इसके ये सीथ है। अब ये हम डाल करके फिर वापस देखिए निकल आए, तो ये देखिए वापस निकल आया। ये निडल है, ठीक है ना, हमने निडल से दवाई अंदर डाल दी। तो ये प्रोसीजर ऐसे लोगों पे होता है कि किसी भी वजह से अगर फेफड़े से बार बार खून आ रहा है और वो नहीं रुक रहा है, अगर उसकी मात्रा 200 ml पर डे से कम है तो ब्रांकोस्कोप के माध्यम से उसका इलाज मैं करता हूँ। और ये बहुत मतलब आपको बताना चाहूँगा कि it is a very effective technique. करीब 200 लोगों पे हम इस काम को कर चुके हैं, तो 80% लोगों में ब्लीडिंग लगभग लगभग समाप्त हो गई। भाई अगर किसी को 100 एम एल, डेढ़ डेढ़ सौ एम एल खून आ रहा था, हर दो महीने तीन महीने पे आ जाता है, फेफड़े में पता चला घाव है, नीचे है, ऊपर है, तो एक रास्ता तो मिल गया कि ब्रांकोस्कोप के माध्यम से हम उसका इलाज कर सकते हैं, हम उसमें दवाई डाल सकते हैं और वो साइनोएक्राइलेट नामक दवाई होती है जो वहाँ पे जाके चिपकने का काम करती है। जैसे ये कोई सुराख है, हमने आपको वीडियो में दिखाया, इस सुराख से ब्लड आ रहा है, तो हमारी निडल क्या गई, इसी में अंदर हमने उस जगह को पकड़ा ब्रांकोस्कोप के माध्यम से और हमने निडल से इसमें दवाई डाल दी और दवाई रीअब्जॉर्ब करके इस सुराख में अंदर चली गई और ये सुराख चोक हो गया। ठीक, जैसे कहीं कोई दीवार से, मान लीजिए कहीं कोई कोई दीवार है, उससे लीक हो रहा है, तो आप क्या करते हो, वहाँ फेविकोल लगा देते हो। हम क्या करते हैं, यहाँ से लीकेज है, यहाँ से खून आ रहा है, तो हमने वहाँ दवाई डाल दी, वो दवाई चप्पी का काम करती है।
ठीक है, अगर ये सुराख है, हमने यहाँ पे दवाई डाल दी, दवाई अंदर जाके एब्जॉर्ब हो गई और ये होल जो है बंद हो गया, तो मरीज को बहुत आराम होता है। तो ये काम भी हम ब्रांकोस्कोप के माध्यम से करते हैं। It is a very effective technique. किसी भी वजह से, चाहे टीबी हो, ब्रांकिएक्टेसिस हो, जिसमें फेफड़े में छोटे छोटे गड्ढे बन जाते हैं, गड्ढे पे जोर पड़ता है, ब्लड आता है, कोई टीबी का मरीज है, पता चला दस साल पहले दवा ले चुके हैं, ब्लड आ गया, तो नॉर्मली ब्लीडिंग रोकने की दवाई आदमी देता है, लेकिन हम क्या किए, हम ब्रांकोस्कोप के माध्यम से उसकी उसको क्योर कर दिए कि हमने उसमें दवाई डाल दी और जहां से ब्लीड कर रहा था वहां बंद हो गया। तो ब्रांकोस्कोप के माध्यम से हम खून का भी इलाज कर सकते हैं, खून आ क्यों रहा है और खून बंद भी कर सकते हैं। तो यह एक बहुत एडवांस और सस्ता प्रोसीजर है। इसके लिए कहीं लखनऊ, दिल्ली, बॉम्बे कहीं जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको ये सुविधा मैं दे रहा हूँ। अब हम आते हैं इधर की तरफ, लाइए कैमरा। रूटीन प्रोसीजर के बारे में से बायोप्सी हुआ तो बायोप्सी भी हम लेते हैं। कोई ब्रश हुआ, वहाँ पे ब्रश डाल के खुरचते हैं, उसको जांच के लिए भेजते हैं। तो ये सारी प्रक्रिया वो हुई। कोई फॉरेन बॉडी है, अब जैसे अब आप इसमें देखो Thoracoscopy आ गई। Thoracoscopy के बारे में बताया कि जिनकी जो है इसमें फेफड़े की में बार बार पानी चढ़ रहा है किसी भी वजह से, तो थोरेकोस्कोप का मैंने फोटो आपको दिखाई। थोरेकोस्कोप से साइड से जाते हैं, ये भी प्रक्रिया लोकल एनेस्थीसिया में होती है और इसमें पानी को सक करते हैं, फिर फेफड़े की झिल्ली दिखाई देती है, उसके गांठ की बायोप्सी लेते हैं, फिर पेशेंट को ट्यूब पड़ जाता है, ट्यूब पाँच छः दिन पड़ा रहता है फेफड़े में और उसके बाद ट्यूब निकल जाता है और मरीज स्वस्थ हो जाता है। फिर जैसी बायोप्सी की रिपोर्ट आती है, टीबी है या कैंसर है, जो भी बीमारी है, उस हिसाब से उसका इलाज चलता है। तो Thoracoscopy भी एक बहुत सुगम और बहुत अच्छा चीज़ है जिससे हम बार बार पानी वाले मरीजों का जांच एवं उनका इलाज कर सकते हैं दूरबीन के द्वारा। और फेफड़े से संबंधित बीमारियां तो हम दूरबीन से उनका नाक से अंदर जाते हुए पूरा फेफड़ा चेक कर सकते हैं, उसका जांच एवं इलाज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं कुछ video आपको दिखाना चाहूँगा। बैठ जाइए।
इसमें जैसे ये Thoracoscopy का वीडियो, ये देखिए पेशेंट के बार बार फेफड़े में पानी चढ़ते, ये आप देखो कितनी सारी झिल्ली बनी हुई है, ठीक है ना। ये Thoracoscopy का वीडियो है। ये देखिए हम पूरा पानी जो है साफ कर रहे हैं। जब पानी क्लियर होगा तब उसके बाद अंदर का दिखना शुरू होगा। ये देखिए अंदर कैसा दिख रहा है, ठीक है। ये Thoracoscopy हो रही है, पेशेंट को बार बार पानी चढ़ने की कंप्लेन थी। अब ये देखिए इसमें ये सब झिल्ली बनी हुई है, है ना। ये देखिए आपको सामने दिख रहा है, ये देखो आप देखिए ये सब एरिया डिफेक्टेड है इनके। देखिए सब ये देखो ना डिवाइडर, थोड़ा सा बैक करिए, हाँ बैक करके जरा पास करिएगा, पास करिए। अब आप देखो एक झिल्ली सी ये सफ़ेद सी दिख रही है, इसको सेप्टा कहते हैं। तो ये से कई पॉकेट में है। अब इस झिल्ली को भी हम रिमूव कर देंगे, इसको तोड़ देंगे, ये क्लियर हो जाएगा एरिया। अब आप ये देखो लाल लाल दिख रहा है, ये मलिग्नेंसी कैंसरस है, ठीक है। फॉरवर्ड ऑन करिए। अब देखिए बीच बीच में सारी चीज़ें जो है आपको दिख रही हैं, तो जो आंख से दिख रहा है आपको क्लियर है। आप इसका बायोप्सी भी ले सकते हैं, सारी चीज़ें ली जाएंगी, आपको इस वीडियो में दिखाई देगा। तो ये है, ये देखिए नीचे पानी है, बार बार अप डाउन कर रहा है। ये आप देखो पूरा झिल्ली बना हुआ है, आपका सब अंदर दिख रहा है। थोड़ा फॉरवर्ड करिए, ये तो ये चीज़ें आपको अंदर दिख रही हैं। आप ये सारी चीज़ देखो, सारा चीज़ आपको दिख रहा है। ये कहाँ पे क्या है, जो एरिया डिफेक्टेड है, ये देखिए आप सब पूरे झिल्ली है, ये सब पूरा सफ़ेद सफ़ेद पैच हैं, ये सारी चीज़ें आपको थोरेकोस्कोप से दिख रही हैं अंदर। तो फॉरवर्ड करते रहिए। ये देखो आप, ये सब डिफेक्टेड एरिया है। थोड़ा और फॉरवर्ड करिए। ये देखिए सब झिल्ली है, इस तरह के स्ट्रक्चर सब दिखाई दे रहे हैं। ये आप देखो सफ़ेद सफ़ेद झिल्ली है पूरी। अब ये देखिए बायोप्सी ले रहे हैं। अब यहाँ पॉज करिए भैया, ये देखिए अब हमने यहाँ से जो गड़बड़ एरिया है ये निडल जा रही है और यहाँ से हमने बायोप्सी ले ली। हमने आपको पॉकेट दिखाया, सेप्टा दिखाया, जो झिल्ली बनी हुई थी झिल्ली तोड़ा, फिर ये बायोप्सी ले लिया। फॉरवर्ड करिए, हाँ, ऑन कर दीजिए। अब देखिए बायोप्सी का टुकड़ा लेकर के जांच के लिए निकल आ रहे हैं। ये देखो आप, ये देखो ये बायोप्सी ली जा रही है, ठीक है। ये सब पूरा एबनॉर्मल एरिया है। ऑन, <coughs> ये देखिए बायोप्सी का टुकड़ा ले रहे हैं जांच। ये देखिए सेप्टा ब्रेक कर रहे हैं, ये सब झिल्ली है, इसको चीर रहा है, ये सारी झिल्ली। अब ये देखिए आप, ये है, इसको छेद अंदर जाकर इसको पूरा घुमाते हुए तोड़ दिया सारे पॉकेट को, ये पूरा फ्री कर दे रहा है। अब बायोप्सी भी लेते जा रहा है। तो आप ये देखो कितना इलाज आसान है। अब इस मरीज का देखिए कितने छोटे छोटे पॉकेट बने हुए हैं, ये सारी झिल्ली बनी हुई है, सारी झिल्ली जो है अब ये तोड़ी जा रही है। अब ये देखिए चीरते हुए इसको क्लियर करते जा रहे हैं। तो आप देखिए जैसे कोई मच्छरदानी होता है, बीच से अंदर गए और उसको चीरते गए, उसी तरह से हम ये अंदर काम करते हैं। तो ये Thoracoscopy यानी दूरबीन से फेफड़े में पानी का इलाज एवं ऑपरेशन। तो आप देख रहे हैं इस video में सारी चीज़ें दिख रही हैं, जो चीज़ दिख रहा है हम उसको सही करते जा रहे हैं, उसकी जांच लेते जा रहे हैं। ये इस तरह से है। थोड़ा सा फॉरवर्ड करिए। अब देखो आप इसमें सारी चीज़ें मतलब जो हैं सब चीज़ें दिखाई दे रही हैं आपको। और फॉरवर्ड करिए। अब इस काम में करीब 40-45 मिनट लगता है इस ऑपरेशन में। आप देखो ये सब पूरा कैंसरस है, ये पेशेंट पूरे सब वाइट वाइट पूरे पैचे जहाँ इसकी बायोप्सी ली जा रही है। देखिए निडल गई अंदर, थोड़ा सा बैक करिए, थोड़ा सा बैक करिए। ये देखिए ये सो ये निडल गई, हम यहाँ से टुकड़ा नोच करके जांच के लिए भेज रहे हैं। ये देखिए बायोप्सी फोर्सेप कहते हैं इसको। तो यहाँ से ये बायोप्सी ली जा रही है। अब क्लोज करिए, देखिए बायोप्सी मैंने ले लिया। तो Thoracoscopy से क्या फ़ायदा है कि एक छेद से हम अंदर गए, हमने उसका पानी भी निकाल लिया, हमको अंदर जो दिखना था देख लिया, कोई अगर उसमें जो डिफेक्ट था उसको करेक्ट कर दिया, कोई गांठ था उसका बायोप्सी भी ले लिया। और गांठ किस वजह से है, टीबी के वजह से है, कैंसर के वजह से है, जांच में क्लियर हो गया। तो आप भी समझ गए होंगे कि भैया जो चीज़ आंख से देख के किया जाता है, ठीक है, उसका ज़्यादा एडवांटेज है कि भाई हमको ये चीज़ दिखाई दे रहा है, ये चीज़ ये हो सकता, हमने उसको जांच के लिए भेज दिया। अब जैसे कोई मरीज आया, फेफड़े में पानी चढ़ा है, पानी वो निकलवा लिया, जांच के लिए चला गया, तो अंदाज से जो रिपोर्ट है उस आधार पे। इसमें क्या है कि इसमें हमको दिख रहा है, हम अंदर गए दूरबीन से, पूरा पानी क्लियर कर दिए, दो लीटर ढाई लीटर जितना भी है क्लियर हो गया। फिर उसके गांठ की बायोप्सी ले ली, अगर कई पॉकेट में है पानी, सारे पॉकेट को तोड़ दिए, चीर दिए, अब उसकी बायोप्सी ले लिए।
फिर उसमें ट्यूब डाल दी। मरीज की पाँच दिन छः दिन में ट्यूब निकल गई, मरीज ओके हो गया। तो Thoracoscopy एक बहुत अच्छा और एडवांस प्रोसीजर है जो कि इस काम को हम करते हैं। इस काम का मैंने वीडियो आपको दिखाया है। अब यहाँ मैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो आपको दिखाना चाहूँगा प्रोसीजर से संबंधित। थोड़ा बैक करके जाइएगा ज़रा। तो अब ये है कि भाई आप किस किस बीमारी में इसको Bronchoscopy कर सकते हैं। तो जैसा हम बता चुके हैं कि चेस्ट की कोई भी बीमारी हो, चाहे इन्फेक्शन हो, अगर मान लीजिए टीबी का है, सिंपल बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, फंगल इन्फेक्शन है, पैरासिटिक इन्फेक्शन है, तो कोई भी इन्फेक्शन हो, ब्रांकोस्कोप से हम अंदर जाते हैं और फेफड़े का ब्रांको एल्वियोलर लवाज लेते हैं, यानी फेफड़े की धुलाई, और वही चीज़ जांच में भेज दिया, हमको सारा इन्फेक्शन पता लग गया, टीबी की वजह से है, निमोनिया तो नहीं है, फंगल इन्फेक्शन है, पैरासिटिक इन्फेक्शन, तो कोई भी इन्फेक्शन हो फेफड़े का, इससे पता लग जाएगा। हमने आपको वीडियो दिखाया, कोई गांठ हो हम उसका एफएनएसी ले लिए, कोई सांस की नली में गांठ हो उसका हम बायोप्सी ले लिए, अगर खून आ रहा है तो हम खून के कारण क्या है ये भी पता लग गया हमको, और खून रोकने की हमने दवाई डाल दी। ठीक, अगर सांस की नली है, मान लीजिए पाइप है, ये ऐसे सिकुड़ा हुआ है, हमको इसको देख रहे हैं कि अरे ये तो एकदम पूरा चोक है, आप ये सुराग देखो, ये पूरा फैला हुआ है, अब ये देखो ये बंद है। हम क्या करेंगे, ब्रांकोस्कोप के माध्यम से यहाँ बैलून आता है, इसको फैला देंगे। तो ये काम भी ब्रांकोस्कोप के माध्यम से करते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ब्रांकोस्कोप से सारी चीज़ें डायग्नोस हो सकती हैं। अगर सपोज करिए कोई पेशेंट है जिसको बार बार खांसी आ रही है, उसने अपना एक्सरे कराया, एक्सरे में भी कुछ नहीं आ रहा, बार बार डॉक्टर बदल रहे हैं, दवाई दे रहे हैं, हम क्या करेंगे, हम ब्रांकोस्कोप से अंदर जा सकते हैं, उसको देख सकते हैं ये भाई क्या है, कोई डिफेक्ट हो गया पता लग जाएगा, लवाज ले लिया, जो बीमारी है उसको डायग्नोस हो गया। तो दूरबीन से हम ऐसे मरीज का भी जिसको बार बार खांसी आ रही है, एक्सरे क्लियर है, सीटी स्कैन में कुछ नहीं आ रहा, हम उनको भी कर सकते हैं। उसी तरह से जैसे कभी-कभी क्या होता है कि फॉरेन बॉडी चला जाता है, कोई चीज़ आप खा रहे हैं या कोई चीज़ सड़क के सांस की नली में चला गया फेफड़े में, तो उसको भी जो है निकाला जाता है ब्रांकोस्कोप के माध्यम से। जैसे कभी-कभी चना हो गया या कोई चीज़ हो गई, निकल के खाते समय गलती से सांस की नली में चला गया, अंदर चला गया, तो दूरबीन के माध्यम से हम उसको भी निकाल सकते हैं। यानी कि चेस्ट की कोई भी बीमारी हो, वह ब्रांकोस्कोप के माध्यम से डायग्नोस हो सकती है और उसका इलाज संभव है। उसी तरह से कोई भी फेफड़े में पानी चढ़ रहा है या फेफड़े की झिल्ली जो है मोटी है, उसमें रुकावट है, सेप्टा बने हुए हैं, तो हम उसका थोरेकोस्कोप के माध्यम से इलाज कर सकते हैं, जांच कर सकते हैं। और ये सारी प्रक्रिया Kanha health care centre में आपको उपलब्ध है और ये सारी चीज़ें हम करते हैं। तो और ये बहुत सस्ते दर पे होता है। जो काम दिल्ली लखनऊ में पैंतीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार में होता है, वही काम यहाँ बहुत सस्ते दर पे मैं कर रहा हूँ। तो इसका वीडियो का बताने का उद्देश्य यह था कि आपको इस ये चीज़ें जो होती हैं ये मैं कर रहा हूँ, इसकी सूचना आपको देना था कि आपके संपर्क में या कोई भी इस तरह का मरीज हो जो परेशान हो तो आप उसका लाभ उठा सकते हैं। और यह बहुत सस्ते और जो भी चीज़ें हैं बहुत सस्ते दर पे यहाँ उपलब्ध हैं। धन्यवाद।